हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू बृट्टिज मॉम किचिन आज हम बनाएंगे बनाना प्योरी बनाना प्योरी बच्चों को पसंद आने वाली एक बहुत ही हेल्दी एंड वेट केनिंग डाइट है जो बच्चों के डाइजेशन के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है बनाना प्योरी बनाने के लिए हम को जेगे एक पका हुआ केला साथ में थोड़ा सा दूद्ध बनाना प्योरी बनाने के लिए सबसे पहले हम केले को अच्छी तरकी से छील लेंगे उसके बाद हम उसको knife की help से छोटे-छोटे pieces में cut कर देंगे ये देखे friends मैंने छोटे-छोटे pieces में cut कर लिया है अब हम fog के help से इसको अच्छे से mash कर लेंगे इसका एक अच्छा सा smooth paste बना लेंगे बनाना mash करने के लिए एक बड़ा plate लें उसमें आपको आसानी होगी आप चाहें तो इसे blending jar में डाल कर ब्लेंड भी कर सकते हैं ये देखे friends बनाना को हमने अच्छी तरीके से अब मैश कर लिया है इसे अब हम serving ball में ट्रांसफर करेंगे बनाना puree की consistency maintain करने के लिए हम मिलक यूज़ करेंगे मैंने यहां 4-5 चमच दूद मिला के consistency maintain की है बनाना प्यूरी में मिलक मिलाने से बच्चे को खाने में आसानी होती है इसलिए मैंने यहां 4-5 चमच दूद मिला दिया है फ्लेवर देने के लिए आप चाहें तो हाफ स्पून बोन वीटा भी मिला सकते है अगर आपके पास में फ्लेवर इनहेंस करने का कोई अच्छा तरीका है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बच्चो को पसंद आने वाली हमारी हेल्दी बनाना फ्योरी रेडी है आप इसे घर पे बनाएं और बच्चो को जरूर खिलाएं बनाना प्योरी बनाने का तरीका अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक सस्क्राइब और शेयर और चैनल झाल